सिंदबाद की यात्रा बगदाद शहर में सिंदबाद नाम का एक व्यक्ति रहता था उसके पास अपार धन संपत्ति थी उसने अनेक समुद्री यात्राई की थी यात्रा के दौरान उसे अनेक कठिनाईयों का भी सामना करना पड़ता था लेकिन वह उसका सामना बहुत ही हिम्मत से करता था उसके जीवन में यात्रा के दोरान खटित एक खटना इस प्रकार है एक बार की बात है सिंदबाद अपने कुछ साथियों के साथ समुद्री यात्रा पर निकला उसने जहाज में बहुत सा माल रखवा लिया मार्क में पढ़ने वाले बंदर काहों पर माल पेचते पेचते वे एक टापू पढ़ जा पहुचे वहाँ पर उन्होंने अपनी जहासों के लंगर डाल दिये सिंदबाद और उसके साथ ही टापू पर काफी देर तक खूमते रहे वहां का वातावरण सुहाफ ना था चारो तरफ फल वाले चायादार व्रिक्ष थे उन लोगोंने कुछ फल तोड़ कर खाए इसके बाद सिंदबाद विश्राम करने के लिए एक व्रिक्ष के नेचे लेट गया ठका होने के कारण जल्दी ही वह गहरी निद्रा में सो गया काफी देर बाद जब उसकी नींद खुली तो उसने देखा कि वह उस टापू पर बिलकुल अकेला है उसके साथ ही उसे छोड़ कर जा चुके थे वे अपनी साथ उसका जहास पे ले गय थे सिंद बाद बिलकुल नहीं घबराया अब वह इस संकट से निपटने का उपाय सोचने लगा उसने चारों और नसर तोड़ाई दूर दूर तक कहीं कोई दिखाई नहीं दे रहा था उसने एक पेड पर चड़कर इधार उधर देखा कुछ दूरी पर उसे एक सफेद रंकी गुम्बत चैसी चीज दिखाई पड़ी वह पेड से उतर कर उस सफेद गुम्बत के पास जा पहचा उसने उसे चू कर देखा वह बहुत चिकना था उसने उसके अंदर घुसने के लिए रास्ता ठूंडा लेकिन उसे कोई दर्वाजा नहीं मिला उस गुम्बत का आधा हिस्सा रेत में दबा हुआ था उसने उस पर चढ़ने की कोशिश की लेकिन चिकना होने के कारण चढ़ नहीं सका तव ही अच्छानक अंधेरा सा चा गया जबकि उस समय आस्मान बिलकुल साफ था वहां आकाश की ओर देखने लगा उसने देखा कि एक विशाल काई पक्षी उड़ता हुआ आया और उस सफेद कुम्बत पर जा बैठा आप सिन्दबात को समझ में आया कि यह सफेद कुम्बत जैसी चीज उस पक्षी का अंडा था सिन्दबात बहुत ध्यान से उस पक्षी और अंडे को देख रहा था पक्षी के बड़े से पंचे को देख कर सिन्दबात को एक उपाई सूझा उसने हिम्मत करके अपनी पकड़ी उतारी और उसके एक चोर में खुद को तथा दूसरे चोर को पक्षी के पंचे में बांध लिया प्राता काल वह पक्षी सिन्दबात को भी अपनी साथ ले कर उड़ गया वह पक्षी एक ऐसी खाटी परुत्रा जहां हीरों की खान थी सारी खाटी सापों और अजकरों से भरी पड़ी थी वह पक्षी शायद सापों और अजकरों को खाने के लिए ही वहां गया था सिन्दबात ने अपने आपको उसकी पंजे से छुडा लिया और एक पेट पर चटड़ गया उसने देखा कि उस मक्षी ने एक साप को अपनी चोच में दबाया और उड़ गया सिंद बात इधर उधर देख रहा था कि उसकी नसर एक गुफा पर पड़ी वह पेड से उतरा और उस गुफा के अंदर चला गया एक पड़ी से पत्थर से उसने गुफा का दर्वासा बंद कर लिया और किसी तरह वहां राद बिताई सवेरा होनी पर वहां बाहर निकला सुबा के समय बाहर का द्रिश्य देख कर वहां आश्चरी चकित हो गया घाटी में चारों तरफ हीरी चवाहर बिखरे होए थे उसने कुछ हीरे अपनी पगडी में पांध लिये उसने देखा कि वहां मास के टुकडे भी बिखरे थे सिन बात ने सोचा शायत ये टुकडे किसी व्यापारी नहीं डाले होंगे उसका अनुमान सही निकला इन मास के टुकडों में हीरे चिपक जाते थे पक्षी जब इन मास के टुकडों को बाहर ले जाते थे तब व्यापारी इन टुकडों से हीरे निकाल लेते थे सिन बात ने तुरंत अपनी बुद्धी का प्रयोग किया उसने मास के बड़े बड़े टुकडे अपनी पीट पर बांध लिये और चटान पर जा बैठा थोड़ी देर में भयंकर आवास करता हुआ एक विशाल काई पक्षी आया और सिंदबाद को अपनी चूँच में उठा कर एक पहाड की चोटी पर ले गया पहाडी पर कुछ वियापारी पैठे थे जुकि शायद उस पक्षी का ही इंतिजार कर रहे थे वियापारियों ने पक्षी की उपर पत्थर फेके जिससे वह मास छोड़ कर उड़ गया वे वियापारी दोड़ कर मास के टुकडे के पास आए तो वहाँ उन्होंने सिंदबाद को देखा सिंदबाद ने वियापारियों को अपनी पूरी आपबीती सुनाई व्यापारियों ने सिंधबात को अपने साथ ले लिया और वे आगे की यात्रा करने के लिए प्रस्थान कर गए